Hello everyone, welcome back to my channel. और आप लोग कैसे हैं? और दिल्ली में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, दिख रहा होगा कि मैंने स्वेटर वेटर डाला हुआ है, डबल स्वेटर पहना है, डबल डबल नीचे ट्राउज़र्स पहने हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा ठंड है। बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा आलस आता है, मतलब इस टाइम पे रिकॉर्ड करना, रेडी होना रजाई से निकल के, तो इसलिए मैं रेडी तो नहीं हूँ, बस जैसी हूँ। ऐसे भी आज का जो वीडियो है उसके लिए मेकअप करना ऑनेस्टी नहीं होता, क्योंकि मैं आज रिव्यू करने वाली हूँ इस vitamin C serum का। तो मैं चाहती थी कि मैं इसका जो भी इफ़ेक्ट है मेरे चेहरे पे दिखे, इसलिए मैं बिल्कुल भी मेरे चेहरे पर कुछ नहीं है, जस्ट एक लिप बाम है, वो भी मैंने जस्ट अभी अप्लाई कर लिया, तो कुछ भी नहीं है। तो चलिए आज मैं करने वाली हूँ ये, मैं आज करने वाली हूँ ये MINIMALIST VIT C SERUM का रिव्यू, जिसको मैं लास्ट दो महीने से यूज़ कर रही हूँ। दो महीने अभी पूरे अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं, तो ऑनेस्टी से बोलूँ तो डेढ़ महीने के आसपास हो रहे हैं। तो डेढ़ महीने से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। मुझे पता है इसका यूट्यूब पे बहुत सारा रिव्यू आपको मिल जाएगा, आ, लेकिन आ, मैं चाहती थी कि जब तक मैं इसको यूज़ ना करूँ, मैं इसके बारे में कुछ भी ना बोलूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का रिव्यू। और कुछ भी बोलने से पहले मैं बता दूं कि मैं कोई, मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हो तो मैं कोई डर्मेटोलॉजिस्ट नहीं हूँ, मैं कोई स्किन केयर एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं बस अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हो और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना और वीडियो एंड तक देखना अगर डिटेल में जानना है इसके बारे में, इस प्रोडक्ट के बारे में। और वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर देना। तो इस रिव्यू को स्टार्ट करने से पहले vitamin C serum है क्या, उसके क्या फ़ायदे हैं, क्योंकि मुझे पता है मेरे जैसे बहुत से ऐसे लोग होंगे जो vitamin C serum use नहीं करते हैं या कोई भी सीरम अपने चेहरे पे यूज़ नहीं करते हैं। मैं खुद बिल्कुल बहुत ज़्यादा केयरलेस थी अपने स्किन, अपने हेयर को लेकर के। मीठी हुई उसके बाद जब प्रॉब्लम स्टार्ट हुए मेरे चेहरे पर, पहले से भी होता था ब्रेकआउट्स, पिंपल्स, ये सब हमेशा होता था, लेकिन जो ज़्यादा विजिबल होना शुरू हुआ चेहरे पर मेरे, मतलब मैं सच में लोगों ने भी नोटिस करना शुरू किया कि बहुत ज़्यादा इस पोर्शन पे मेरे अभी भी मैं दिखा रही हूँ, बहुत कम हो गया लेकिन फिर भी मैं दिखा रही हूँ इन सब जगहों पे हेयर फॉल, ये सब बहुत सारे प्रॉब्लम्स मेरे स्टार्ट हो गए। तब मैं अपने अभी हेयर का और स्किन का केयर करना स्टार्ट किया मैंने। ये जो सी टी एम या सी टी एस एम जो होता है आजकल, मतलब मुझे लगता है कि आजकल जो भी अवेयर हैं, जो इसके फ़ायदे जानते हैं वो ज़रूर फॉलो करते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो मेरी तरह हैं जो कुछ नहीं करते हैं। मैं थी कि बस फेस वॉश कर लिया, मेरे स्किन में ड्राइनेस फील हो रहा है तो मैंने मॉइस्चराइज़र लगा लिया, अदरवाइज़ मैं कुछ नहीं करती थी। पहले सीरम का इतना कल्चर नहीं था, जस्ट स्क्रब कर लिया कभी सब हफ्ते में एक या दो बार और मॉइस्चराइज़ कर लिया, दैट्स इनफ। लेकिन अब सीरम के फ़ायदे लोगों ने खुद ऑब्जर्व किया है और आपके चेहरे पे जो भी प्रॉब्लम होती है ना, आपको उसको पहचानना होता है। लाइक किसी को पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, किसी को रिंकल की प्रॉब्लम है, किसी को पिंपल्स की प्रॉब्लम है, सबकी प्रॉब्लम अलग होती है। और सबका स्किन टाइप भी अलग होता है। तो इन सब चीज़ों को पहचान के आपको आपको अपना सीरम जो है वो चूज़ करना होता है। तो चलो इस पे अगर मुझे वीडियो बनाना होगा ना कि किस तरह के प्रॉब्लम के लिए किस तरह के सीरम यूज़ करने चाहिए, क्योंकि मैं दो तीन तरह के अलग अलग सीरम अभी यूज़ करती हूँ। कौन से किस प्रॉब्लम के लिए है मैं उतना बताने लगूंगी तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। विटामिन सी सीरम एक ऐसा है जो कि सब यूज़ कर सकते हैं। विटामिन सी के जो सबसे ज़्यादा फ़ायदे हैं मैं पहले वो बता देती हूँ, और यहाँ मैं मिनिमलिस्ट की बात नहीं कर रही हूँ, यहाँ मैं विटामिन सी की बात कर रही हूँ। तो विटामिन सी का डेली अगर यूज़ करते हो आप तो आपके चेहरे पर अगर रिंकल्स आ रहे हैं तो वो धीरे धीरे टाइम टू टाइम, टाइम के साथ धीरे धीरे कम होने लगते हैं। आपके स्किन में जो कॉलेजन होता है ना उसके प्रोडक्शन को बढ़ाता है और जो कॉलेजन है उसको प्रोटेक्ट करता है। अब कॉलेजन क्या होता है वो शॉर्ट टर्म में बता दूं, छोटे एग्जांपल से आपको बताती हूँ कि जब मैं कॉलेज टाइम में थी तब मुझे बहुत पिंपल्स आ रहे थे हार्मोनल इशूज़ की वजह से, तो मैंने उस समय बिल्कुल ध्यान नहीं दिया और वो पिंपल जाने चेहरे पे इस तरह से कुछ निशान छोड़ के गया जो कि लाइफ टाइम के लिए रह गया। पिंपल की वजह से स्किन डैमेज हो जाता है ना, तब आपका स्किन प्रोड्यूस करता है कॉलेजन को उस जगह को फिल करने के लिए, ताकि आपको एक स्मूथ स्किन मिल सके। लेकिन अगर बॉडी में आपके कॉलेजन प्रोडक्शन कम है, नहीं है, तो उस जगह पे इस तरह के निशान बन जाते हैं जो कि लाइफ टाइम रहता है। तो थोड़ा बहुत आप इसको अगर ट्रीट करते हो तो कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन ये रहता आपके स्किन पर लाइफ टाइम के लिए। विटामिन सी जो है वो पहली बात तो प्रोटेक्ट करता है और फिर उसको बनाता भी है। जो आपके चेहरे पे पिंपल के मार्क्स हैं, किसी तरह के चोट के मार्क्स है, सन डैमेज है, तो उन सारे मार्क्स को भी विटामिन सी बहुत जल्दी कम करने की कोशिश करता है। चेहरे पे पिगमेंटेशन है तो उसको बहुत लाइट कर देता है। ओवरऑल आपके चेहरे का जो स्किन कलर है ना उसको भी थोड़ा सा ब्राइटन अप करता है। ये तो मैंने आपको मोटा मोटा बता दिया कि विटामिन सी के क्या फायदे होते हैं। और मैंने विटामिन सी सीरम पहले कोई भी यूज़ नहीं किया था। मैं ऑनेस्टी से बताऊं तो मैंने गार्नियर का एक विटामिन सी शायद आज से एक दो साल पहले खरीदा था और मैं इतनी बड़ी बेवकूफ़ हूँ कि मैंने बस एक बार यूज़ किया और उस बॉटल को सही से क्लो मतलब बंद नहीं किया था और विटामिन सी जो है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो विटामिन सी का जब कलर आपको जब भी मिलेगा वो ट्रांसपेरेंट होगा वो, और अगर वो कलर चेंज हो करके येलो या ऑरेंज हो जाता है तो आप उसको कभी यूज़ ना करें क्योंकि वो ऑक्सीडाइज हो गया है तो वो काम नहीं करेगा, मतलब कोई वर्क नुकसान नहीं पहुंचाएगा लेकिन कोई इफेक्ट भी नहीं होगा उस चेहरे पे। तो वो मेरा रखा रखा ही ऑक्सीडाइज हो गया था तो मैंने उसको यूज़ नहीं किया था। उसके बाद मैंने ये मिनिमलिस्ट का स्टार्ट किया है यूज़ करना, जो कि लास्ट डेढ़ महीने से मैं यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले मैं इसका पैकेजिंग दिखाऊँ। मैं डेढ़ महीने से इस बॉक्स को बचा के रखी हूँ क्योंकि मुझे ये वीडियो बनाना था, मुझे ये बॉक्स भी पैकेजिंग भी आप लोगों को दिखानी थी। आपको कुछ इस तरह का बॉक्स मिलता है वाइट कलर का, और इसका जो मिनिमलिस्ट का अगर पुराना प्रोडक्ट मुझे लग रहा है आज से दो चार महीने पहले बिल्कुल अलग था, अभी चेंज हुआ है, इनका रेशियो भी बदला है तो ये न्यू वाला है, जो न्यू अभी मार्केट में आपको मिलेगा, ये वो है। तो इस तरह के वाइट पैकेट में आता है बॉक्स में, उसके बाद खोलने से ये डबल पैकेजिंग के साथ आता है, अंदर एक और बॉक्स है। में इसको आप ओपन करोगे तो अंदर ये सीसी मिलती है। बहुत सिंपल सी सीसी है एक ड्रॉपर के साथ में और ये जो कलर है ये ब्लैक है। रीज़न क्यों है ब्लैक मैं आपको बता दूँ, ज़्यादातर विटामिन सी की जो सीसियाँ होती है वो ब्लैक या ब्राउन होती है ताकि ये ऑक्सीडाइज जल्दी ना हो, एयर और लाइट के कॉन्टैक्ट में आकर के विटामिन सी जो है वो बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज हो जाता है। ये रहा प्रोडक्ट, जैसा मैंने बताया था कि बिल्कुल देखो मैंने इसको यूज़ कर लिया है काफ़ी, बहुत नीचे जाके मुझे दबाने से मिल रहा प्रोडक्ट। तो ये देखो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। अगर ये कलर चेंज हो जाता है तो आप इसे यूज़ करना छोड़ दें। तो ये रही बॉटल पैकेजिंग, मैंने आपको बता दिया। बॉक्स पे ही आपको सारे डिटेल्स मिल जाएँगे। आपको अगर आप इसको ठीक से ध्यान से देखोगे, पढ़ोगे तो आपको इसके बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। तो यहाँ देखो, मैं यहाँ साइड में पिक्चर भी लगा दूंगी। Vitamin C plus E plus, अगर मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ तो फर्यूलिक है शायद ये। आप बॉक्स पे यहाँ देखोगे तो how to use दिया हुआ है और आपको पूरे स्टेप्स इन्होंने यहाँ पे दिखा दिए हैं। और इसी तरह से अपने स्किन का केयर भी करना पड़ता है। मैं बिल्कुल यही रूटीन फॉलो करती हूँ। मैंने अपना वीडियो भी शेयर किया हुआ है आप लोगों के साथ में कि मैं किस तरह से सी टी एस एम करती हूँ। लिखा हुआ है क्लिनजर, टोनर, फिर विटामिन ई अपना प्रोडक्ट का नाम इन्होंने लिखा है, मॉइस्चराइजर, then sunscreen. ये इस तरह से और सजेस्ट किया है आप दिन में दो बार बड़े आराम से इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हो, पहले तो आप पैच टेस्ट करो, कैसा भी आपका स्किन नॉर्मल हो, सेंसिटिव हो, जेंटल हो, जो भी हो, टेस्ट करने के लिए या तो हाथ पे या फिर इस जगह पे आप लगाओ, ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए छोड़ो। अगर किसी तरह से भी आपको इचिंग होती है, कुछ इरिटेशन होता है तो आप उसे यूज़ नहीं करना। What it does, glow आपके चेहरे पे लाता है, sun damage and skin dullness को दूर करता है, डार्क स्पॉट्स जो भी आपके चेहरे पर है उसको ये हील करता है। और फिर किसी भी तरह के अगर वाउंड मार्क्स है उसको हील करता है, सूदिंग होता है स्किन के लिए और हेल्दी ओवरऑल आपका स्किन जो है ओवरऑल हेल्दी लगता है। ये हो गया डायरेक्शन ऑफ यूज़ यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। आप, मैं यहाँ फोटो लगा दूंगी साइड में, तो आप उसको डिटेल में पढ़ लेना पॉज करके। जाएगा। प्राइस की बात करूँ तो यहाँ फाइव डबल नाइन है, नायका पे आपको बहुत आराम से मिल जाएगा। उसके बाद जो ये सेकंड बॉक्स है ना, ये मुझे बहुत क्यूट लगा। इसमें ना बहुत सारे सेइंग्स है, अलग अलग मतलब कोटेशंस डले हुए हैं। There is no beauty without truth and there is no truth without transparency. तो इस तरह से छः सात कोटेशंस यहाँ पे डले हुए हैं। तो इसमें कोई स्किन मतलब अपने प्रोडक्ट डिटेल्स वगैरह नहीं है, ये कुछ ऐसा ही बस इन्होंने कोटेशंस वगैरह डले हुए हैं। तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा। अब बात करते हैं कि मैं, मुझे क्या फ़ायदा हुआ इस प्रोडक्ट से।
जो कि सबसे ज़रूरी पार्ट है। तो मैं बताऊँ कि मेरे स्किन पे बहुत सारे, मैंने पहले ही आपको स्टार्टिंग में बताया कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स मेरे स्किन पे हो रही थी। लाइक पिगमेंटेशन की अगर बात करूँ तो मेरा ये वाला जो पार्ट था, यहाँ पर मैं ये नहीं बोलूँगी कि बहुत क्लियर हो गया है। अभी भी है जो कैमरे पे उतना थोड़ा सा क्लियर फ़िल्टर हो जा रहा है हल्का, लेकिन ये सब पार्ट मेरा बहुत लाइट हो गया है, बहुत ज़्यादा लाइट हो गया है। डार्क सर्कल्स भी मेरे कम हुए हैं पहले से। इसके अलावा जैसे मुझे ना अभी भी आप देखो एक पिंपल और दो पिंपल मैं आपको दिखा रही हूँ, लेकिन ये यहाँ पे पिंपल के जो मार्क्स थे ना वो मेरे बहुत हल्के हो गए हैं, एक दो हैं, ये भी लाइट हो रहे हैं और ये वाला पोर्शन भी मेरा बहुत कम हुआ है। तो ओवरऑल चेहरा भी थोड़ा ब्राइट मुझे खुद फील हो रहा। और एक जो सबसे ज़रूरी मैंने अभी तक उस बारे में आप लोगों से बात नहीं किया वो है हाइड्रेशन का। ये स्किन विटामिन सी जो है ना, अगर आप विंटर टाइम में स्टार्ट करते हो, स्पेशली ड्राई स्किन वाले अगर आप हो, तो आपको इत, इतना इमीडिएट एक मैजिकल फील होगा। मैं विटामिन सी की ही बात कर रही हूँ, मिनिमलिस्ट की ही बात नहीं कर रही हूँ। तो मैं तो मिनिमलिस्ट यूज़ कर रही हूँ। मैंने अभी सुबह में अपना स्किन केयर किया था, सुबह अराउंड आठ बजे के आसपास मैंने पहले फेस वॉश किया है, फिर उसके बाद टोनिंग किया है। टोनिंग के बाद में मैंने ये सीरम लगाया है, फिर मॉइस्चराइज़र लगाया है। लेकिन अभी तक मेरा चेहरा जो है ना पूरी तरह से हाइड्रेटेड है, जो जनरली बिल्कुल ऐसे ड्राई हो जाता है। मेरे फेस पे तो बहुत ज़्यादा होता है स्किन, मतलब स्पेशली विंटर टाइम में। कि साढ़े नौ बजे इस वीडियो को शूट कर रही हूँ और मेरा स्किन पूरी तरह से हाइड्रेटेड है। तो आ, ये ये सबसे अच्छा फ़ायदा है। और एक अच्छा एक हेल्दी स्किन के लिए ना हाइड्रेशन जो होता है वो की होता है। अगर आपका स्किन हाइड्रेटेड है तो ऐसे भी उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये बहुत अच्छे से हाइड्रेट कर रहा है। मुझे तो बहुत फ़ायदे दिखे। किसी भी प्रोडक्ट को अगर छः महीने तक यूज़ करो तो उसके फ़ायदे आपको समझ में आते हैं। मैं ऐसे केयर वेयर करके रात में अप्लाई करके सोने जा रही थी तो मेरे हस्बैंड ने नोटिस किया और उन्होंने भी इस ठंड में, जो कि बहुत लेज़ी हैं इस इन सब के मामले में, तो पीछे पीछे उन्होंने भी स्टार्ट कर दिया और दिखाओ यार क्या लगा रहे हो, मैं भी लगा के देखूँ। तो ये प्रोडक्ट स्पेशली वो यूज़ कर रहे हैं, ये टोनिंग भी कर रहे हैं, टोनिंग भी कर रहे हैं, मॉइस्चराइजिंग भी, लेकिन ये प्रोडक्ट रेगुलर, और मेरे हस्बैंड का जो स्किन है वो सेंसिटिव स्किन है तो उनको सूट कर गया। It means कि ये सारे स्किन टाइप के लिए, ऐसे यहाँ पे मेंशन भी है कि ये सारे स्किन टाइप के लिए है, फॉर ऑल स्किन टाइप यहाँ, लेकिन फिर भी बिना पैच टेस्ट किए तो आप इसको यूज़ नहीं करना। तो ओवरऑल मुझे ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा। तो मैंने अभी तक कोई दूसरा विटामिन सी ऑफ कोर्स नहीं ट्राई किया है, ये फर्स्ट था एक्सपीरियंस। मे बी इससे भी बेटर कुछ और आते होंगे मार्केट में, लेकिन मैंने तो फर्स्ट इसी को एक्सपीरियंस किया और उसका रिव्यू आप लोगों के साथ मैं शेयर किया है। तो ये था ओवरऑल मेरा एक्सपीरियंस इस प्रोडक्ट के साथ में। आपको कैसा लगा मेरा ये रिव्यू प्लीज़ शेयर करना। और अगर आप लोग पहले से ही इसे यूज़ करते हैं, विटामिन सी यूज़ करते हैं, अपने चेहरे का केयर करते हैं, तो प्लीज़ एक रेड हार्ट कमेंट कर देना। और चलिए, वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट किसी दूसरे प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ में। Till then bye bye.
Bye.
और हाँ, मेरा नीचे इंस्टाग्राम आईडी भी शो हो रहा होगा, प्लीज़ वहाँ भी जाकर आप लोग फॉलो कर लेना।